हेलो एवरीवन, मैं हूँ प्रियंका और Simple Saral Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे masala chai. इतनी टेस्टी ये चाय बनती है, बहुत ही मज़ा आता है इसको पीने में और ये हेल्थ के लिए हमारी बहुत ही अच्छी होती है क्योंकि इसमें हम काफ़ी हेल्दी इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। और जब ये चाय बनेगी इसकी खुशबू इतनी अच्छी आती है कि लोग भी पूछने लगेंगे कि आखिर आपने चाय में अपने डाला क्या है। तो चलिए बिना किसी देर के इसको बनाना शुरू करते हैं। तो इस मसाले को बनाने के लिए सबसे पहले लेंगे दो चम्मच काली मिर्च, थोड़ी सी दालचीनी, एक चम्मच लेंगे हरी इलायची, छोटी इलायची, और दो चम्मच लेंगे लौंग, और तीन बड़े चम्मच लेंगे सौंठ, यानी कि जो ड्राइड जिंजर होता है, सूखा अदरक, उसको पीस लें, उसी को हम सौंठ बोलते हैं। तीन चम्मच लेंगे ये भी। तो अब मसाला बनाते हैं। इसके लिए सबसे पहले ये पैन को हम गर्म होने देंगे गैस पे और उस पर डालेंगे इलायची, दालचीनी, काली मिर्च और ये लौंग, और इसको हम लो फ्लेम पर ड्राई रोस्ट करेंगे एक से डेढ़ मिनट के लिए, जब तक इसमें से खुशबू नहीं आने लगती है। और इसको आप अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी ले सकते हैं मसालों को, जो भी आप ज़्यादा पसंद करते हैं वो थोड़ा सा ज़्यादा ले सकते हैं। तो ये एक से डेढ़ मिनट तक हो चुका है, बंद कर देते हैं। तो इन सभी सूखे मसालों को हमें प्लेट में निकाल के ठंडा कर लिया है अच्छे से। और अब इसे हम एक मिक्सर ग्राइंडर में डाल करके इसका पाउडर बना लेंगे अच्छा सा। और ध्यान रखिए बिल्कुल ठंडे हो जाना चाहिए ये सारे मसाले। और ये जो सौंठ है हमारी, इसको हम बाद में ऐड करेंगे क्योंकि ये ऑलरेडी पाउडर्ड है। तो अभी इसको हम अच्छे से पाउडर कर लेंगे। तो ये देखिए सूखे मसाले जो है हमारे बिल्कुल अच्छे से पाउडर्ड हो चुके हैं। मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ, ये बहुत ही अच्छे से ग्राइंड हो चुके हैं। और अब इसमें हम ये सौंठ को भी ऐड कर देंगे, ड्राइड जिंजर पाउडर को, और इसके साथ अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसको चाहे तो एक बार और मिक्सर इस तरीके से घुमा करके आप मिक्स कर सकते हैं या फिर चम्मच से ही कर लीजिए। बहुत ही अच्छे से ये मिक्स हो चुका है और ये हमारा बहुत ही बढ़िया जो मसाला है चाय का रेडी हो चुका है। तो अब हम चाय बना लेते हैं। इसके लिए पैन में मैंने डेढ़ कप पानी ले लिया है और अब हम गैस को ऑन कर देते हैं और थोड़ा सा पानी को गर्म होने देंगे। पानी जो है थोड़ा सा गर्म हो गया है। अब इसमें हम डाल देंगे दो छोटे चम्मच चाय की पत्ती।
और मैं डालूँगी इसमें चीनी। तो तीन छोटे चम्मच मैं डाल रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसको कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जैसा भी आप मीठा पसंद करते हो। और अब इसमें हम डालेंगे चाय का मसाला। चार चुटकी के करीब मैं इसमें ले रही हूँ। इससे ज़्यादा आप ना डालें क्योंकि इसका जो फ्लेवर है काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, बहुत ही अच्छा खुशबू भी इसका आता है और बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आता है। तो डेढ़ मिनट के लिए हम इसको अच्छे से बॉईल होने देंगे और फ्लेम को थोड़ा सा मीडियम कर देंगे। तो डेढ़ मिनट के बाद आप देख सकते हैं ये अच्छे से बॉईल हो गया है। अब इसमें डाल देंगे एक कप दूध, दो कप चाय के लिए। और अब इसे हम अच्छे से बॉईल होने देंगे डेढ़ मिनट के करीब, ताकि सारे फ्लेवर्स इसके अंदर अच्छे से इंटैक्ट हो जाएं और बहुत ही बढ़िया सी चाय बने। तो ये देखिए डेढ़ मिनट के लिए और हमने इसको बॉईल कर लिया है। तो यानी कि तीन मिनट में हमारी ये चाय बहुत ही बढ़िया रेडी हो चुकी है। एक और अच्छे से बॉईल इसमें ला देंगे और इसको हम ऑफ़ कर देंगे। इसको अब मैंने छान लिया है कप में और बहुत ही बढ़िया, बहुत ही टेस्टी हमारी ये चाय बनी है और इतनी अच्छी इसकी खुशबू आ रही है ना, और देख के आपको भी ज़रूर इसको पीने का मन कर रहा होगा। तो फटाफट से आप इसको ट्राई कीजिए, एक बार बनाइए ज़रूर और मुझे कमेंट में लिख करके बताइएगा कि आपको ये चाय बनाने का तरीका कैसा लगा। तो इसे आप इंजॉय करिए Tea टाइम में अपने स्नैक्स के साथ में। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, इसे लाइक भी करिएगा और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।